whatsapp के डिलीट मैसेज को कैसे देखें, कैसे recovery करें। कई बार ऐसा होता है कि जब आप किसी से चैटिंग कर रहे होते हैं तो वहाँ पर जिससे आप चैटिंग कर रहे हैं उसने जो है कुछ लिख करके भेजा आपको और तुरंत डिलीट कर दिया। अब आपके पास सामने लिखा हुआ आता है कि deleted मैसेज। अब आप सोचते हैं कि यार इसने क्या ऐसा भेजा था जो तुरंत डिलीट कर दिया, कौन सी ऐसी चीज़ थी जो इसको डिलीट करना पड़ा, क्या इसने लिखा था। आप वहाँ पर सोचते हैं कि इसको कैसे देखें, कैसे इसको रिकवर करें, आप ये ज़रूर सोचते हैं वहाँ पर। और कई बार ऐसा होता है कि जब आप ऑफलाइन होते हैं तो किसी ने कुछ लिख करके भेजा और उसके थोड़ी देर बाद उसने डिलीट कर दिया, और जब आप ऑनलाइन आते हैं तो देखते हैं वहाँ पर कि मैसेज तो आया हुआ है लेकिन वहाँ पर deleted मैसेज लिखा हुआ है। अब आप सोचते हैं कि यार क्या इसने ऐसा भेजा था जो इसको डिलीट करना पड़ा। और कई बार ऐसा हो जाता है कि जो deleted मैसेज होते हैं वो आगे चल के बहुत ही ज़्यादा काम आते हैं आपके लिए। तो आज मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूं कि whatsapp के deleted मैसेज को कैसे देखते हैं, कैसे recovery करते हैं। आप deleted मैसेज को रियल टाइम recovery कर पाएंगे। जिस टाइम आप चैटिंग कर रहे हैं, जिस टाइम डिलीट हुआ उसी टाइम आप देख पाएंगे कि इसने क्या लिखा था। एक सेकंड नहीं लगेगा आपको, आप देख लेंगे कि इसने क्या लिखा था। बहुत ही शानदार ट्रिक है और ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, पूरी वीडियो देखना। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहन और आप देख रहे हैं टेक्निकल रोहन यूट्यूब चैनल। आइए फटाफट शुरू करते हैं।
तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के अंदर एक ऐप इंस्टॉल करना है। आपको जाना है प्ले स्टोर के अंदर और यहाँ पर टाइप करना है WhatsApp delete message recovery app. यहाँ पर जो थर्ड नंबर पे आपको ऐप दिख रहा है इसको जो है आपको इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन के अंदर। इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको इसको ओपन करना है। इसको आप जैसे ही ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको let's start पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है नेक्स्ट कर देना है, नेक्स्ट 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 एंड यहाँ पर जो है कुछ परमिशंस मांग रहा है, आपको इनेबल कर देनी है। सारी परमिशंस आपको अलाउ कर देनी है। यहाँ पर आपको व्हाट्सअप डिलीट वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना है और बैक आना है और यहाँ पर जो है फिर से इसको इनेबल करना है। जितने भी परमिशंस मांग रहा है बस आपको इनेबल कर देने हैं सभी को। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर जो है व्हाट्सअप डिलीट का ऑप्शन दिख जाएगा, इसको जो है आपको इनेबल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डन कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको एक आधी एड्स देखने को मिलेंगी, आपको इनको इग्नोर करना है।
उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर जो है आपके मेन whatsapp से सारा डेटा आ चुका है। जो भी आपके मेन whatsapp पे स्टेटस होंगे, जितने भी कंटेक्ट होंगे, उनके स्टेटस जो है यहाँ पर शो हो रहा है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। इनको आप डाउनलोड करके अपने गैलरी के अंदर भी जो है सेव कर सकते हैं इस ऐप के ज़रिए। अब यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर चैट वाले ऑप्शन के अंदर deleted मैसेज शो करेंगे। तो अब क्या करना है, आपको इस ऐप को बंद कर देना है। अब चलता हूँ मैं मेन whatsapp के अंदर और अपने दूसरे whatsapp से जो है इस पर मैसेज करता हूँ और उनको डिलीट करता हूँ और देखते हैं कि यहाँ पर जो है deleted मैसेज शो होंगे या फिर नहीं। तो मैं आ चुका हूँ अपने दूसरे whatsapp के अंदर। तो यहाँ पर जो है मैं कुछ मैसेज करता हूँ, एक एक बड़ा सा मैसेज करता हूँ। ये लैंग्वेज आपको समझ में नहीं आएगी क्योंकि मैं पता नहीं क्या लिख रहा हूँ, मैं ऐसे ही उल्टा सीधा कुछ लिख दे रहा हूँ। अब यहाँ पर इसको सेंड कर देता हूँ। अब मैं इसको डिलीट कर दूँगा। तो मैंने इसको डिलीट कर दिया। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है मेरे इस वाले whatsapp के अंदर दिस मैसेज वाज deleted लिखा हुआ आ रहा है। तो अब हम इस deleted मैसेज को कैसे देखेंगे, चलिए जानते हैं। अब क्या करना है, अब आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको इस एप्लीकेशन के अंदर जाना है जो ऐप आपने डाउनलोड किया और यहाँ पर रिफ्रेश करना है। उसके बाद यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक आधी ऐड देखने को मिलेंगी, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया है। आपको इसको कट कर देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मैसेज आया था वो यहाँ पर मैसेज शो हो रहा है और ये मैसेज डिलीट हो चुका है, इसलिए जो यहाँ पर ये मैसेज पूरा रेड दिख रहा है। जो मैसेज डिलीट नहीं होगा वो आपको रेड नहीं दिखेगा। चलिए एक और मैसेज करते हैं और उसको डिलीट नहीं करेंगे। तो मैं यहाँ से जो है हेलो लिख के भेजता हूँ। तो यहाँ पर रिफ़्रेश करेंगे तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर हेलो लिख के आ गया है। और एक और मैसेज भेजते हैं और इसको डिलीट करते हैं, फिर देखते हैं कि क्या होता है। तो मैंने यहाँ पर लिखा सॉरी और सेंड कर दिया और इसको जो है डिलीट कर दिया। अब यहाँ पर फिर से रिफ्रेश करूँगा तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं जितने भी डिलीट मैसेज होंगे वो जो है रेड कलर में यहाँ पर शो होंगे। और अब चलते हैं मेन ऐप के अंदर, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये दोनों मैसेज मेरे डिलीट हैं और जो हेलो वाला है वो जो यहाँ पर शो हो रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप deleted मैसेज को read कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है, बस आपको इस ऐप को जो है अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करके रखना है बस, बाकी आपको कुछ नहीं करना है। जब भी आपके कोई भी deleted मैसेज आते हैं आपको इस ऐप के अंदर जाना है और यहाँ पर देख लेना है। तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं deleted मैसेज। आई होप कि आप सभी को ये ट्रिक बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर देना और चैनल पर पहली बार आया तो चैनल को लेना सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को दबा लेना, क्योंकि मैं हमेशा इसी तरीके की लेटेस्ट वीडियोज़ लाता रहता हूँ। सो नमस्कार, मिलते हैं नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में।